सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही दबाए बेल आइकन को ताकि आपको हमाई नौटिफिकेशन सबसे प्रेंट्स इन इस वीडियो वी आर गॉइंग तो डिस्कूस अबाउट इंपोर्टेंट जिक्के कोशन फ्रोम हिस्ट्री ओफ इंडिया So, the first question is Swarn Kaal किस Kaal को माना जाता है? So, option A is Mauryattar Kaal, B. Sangam Kaal, C. Gupti Kaal, D. Mahajan Pad Kaal So, the right option is C. Gupti Kaal, ठीक है? So, come to the next question भारत पर प्रथम, विदेशी, आकर्मन, इरान के किस वंशन, वंश के राजाओ ने क्या? So, the answer is Hakamani. Hakamani. So, the pen is not right. So, now the third question is Sikandar Ke Guru Ka क्या नाम था? So, Sikandar Ke Guru Ka क्या नाम था? अरस्तू. Okay? Now, come to the fourth question. चोल वंश के समय सूती वस्तर का परमुक उत्पादन के इंदर क्या था? तो इसका अंसर क्या है? उरेहुर. उरेहुर. Next question is, fifth question. कुत्ब मिनार का निर्वान किस से, sorry, किस के, किस के द्वारा, किस के द्वारा पर हरंब किया गया? So, the answer is, कुत्ब दीन एबक. किस के द्वारा? कुत्ब दीन एबक. So, इसी में आप पूरा अगला कोशन देए. इसी का अगला कोशन है. तथा, पूरा, मतलँ, चो कुत्ब मिनार का निर्वान है, वो पूरा किस के द्वारा करवाया गया? तो, इसका अंसर है, इल्टु तमेश. इल्टु तमेश. अब बढ़ते हैं, नेक्स्ट कोशन पे. So, अब बढ़ते हैं, नेक्स्ट कोशन पे, इसक्स्ट कोशन रजिया सुल्टान के पिता का क्या नाम था? So, you all know, what is the name of Razia Sultan's father, इल्टु तमेश. इल्टु तमेश. बढ़ते हैं, नेक्स्ट कोशन की तरफ, रजिया किस सल्तनत की पहली तथा अंतिम महिला शाशिका थी? The answer of this question is, दिल्ली. Okay, the next question is, 8th, प्लासी का यूद कब लड़ा गया? So, सभी जानते हैं कि प्लासी का यूद कब लड़ा गया था? 1757, 1757 इस्वी, okay? Okay, so the next question is, बक्सर का यूद कब और कहां हुआ? So, जो बक्सर का यूद है, वो कब हुआ? कब हुआ? अप जानते होंगे, 1764 इस्वी, okay? और कहां हुआ? यह हुआ था, भिहार में So, the last one question is, अलबुकर्क ने किस प्रथा को बैन किया था? अलबुकर्क ने स्थी प्रथा को बैन किया था? स्थी प्रथा स्थी प्रथा बैन तो हो गई थी अलबुकर्क के दौरा, लेकिन یہ वापिस भी आ गई थी कब आ गई थी 1961 इस वी में सो इसका मतलम कि स्थी पर्था completely banned नहीं हुई थी हमारे हिस्टरी के अंदर अल्बु करक के समय में उके उन्होंने स्थी पर्था को banned किया था लेकिं 1961 में वो वापिस आ गई थी सो दिस इस दे वीडियो थैंक यू फर वाचिंग दिस वीडियो और नेक्स्ट वीडियो जल्दी आएगी बने रहे है इस चैनल के साथ सब्सक्राइब करिए ताकि आपको नौटिफिकेशन सबसे पहले मिले लाइक करना वीडियो को शेर करना थैंक यू और हाँ अगर कोई क्वैरी हो तो कमेंट करके जरूर बताना थैंक यू